असलाम अलेकम नाजरीन मैं हूँ सेयद मतीयल हसन और आप देख रहे हैं MTV News सरगोदा सिनियर वाइस प्रेजडेंट शमाली पंजाब अंसर इकबाल हरल ने मीडिया से गुफद्गू करते हुए कहा कि पीडियम अब भी मोहलाती साज़्चों में मसरूफ है पंजाब में इन होस तबदीली की बातें ये मूँ और मसूर की दाल जैसी हैं साज़श के तहित इमरान खान को नाहिल करने की कोशिक की जा रही है मज़ीद तफसील जानते हैं मुहम्मद बिलाल की इस रिपोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इनसाफ के सिनियर वाइस प्रेजिडेंट शुमाली पंजाब अंसर इकपाल हरल ने मीडिया नुएंगान से बिस्तगू करते हुए कहा कि हाकूमत के पास कोई अजेंडा रही है जब इन से इमरान खान के खान कोई चीज नहीं निकलती तो ये तोशा खाना का शोशा चोटे हैं मुलक के अर्बोर पे लूटने वालों को बिरूनी अकाउंट की हिमा पर फिर से मुलक पर मसलत किया गया तरीक इनसाफ की कामयाब जलसों ने इनकी नीडे हराम कर रखी है काफ लीक की हकूमत महलाती साचों की बजाए अवामी ताकत से इक्तदार में आई है पंजाब से इक्तदार का जाना पीडियम के लिए ड्रोना खाब बन चुका है उसके बाद अगर कुछ चीज 50% प्रेकर के ली है तो वो तो गार करनोनी नहीं है वो करनोनी है लेकन उनकी यह डिवान जो थी कि इसको नवे की दाई से शुरू कर ले कि जो जो कुछ हुआ है वो कर ले यहां तो लोगों में मतलब है कि उसका रिकार्ड भी ने रखा और चौरी कर ली है आपके सामने है गार भी चौरी हुए है सारी चीज़े यह एक प्राफुगर्ण है कि अब कुछ नहीं मिलता तो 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 शाख अना पर आ जाते हैं जो लोग इमराम खान के सिलाब जदगान के हवाले से तनकीद कर रहे थे वो देख लें कि सिन में इमराम खान ही सिलाब जदगान के दर्मियां गे उन्हों नहीं कहा कि इस वक्त पाकिस्तान तरीक इनसाव पाकिस्तान की सबसे बड़ी अवामी जमाद बन चुकी है और लोगों का इमराम खान पर इतमाद आल क्रेप्ट असूसियेशन पर अब में इतमाद है आल शरीफ और उनके इतहादी अब अवाम ताकत का सामना करने से कासर है